नमस्कार दोस्तों नव भारती पीटी कॉलेज में आप सबका स्वागत हैं आज मैं आपको आर्टी एक्ट दो हजार नो जिसको हम सिक्षा का अधिकार अधिनियम कहते हैं समस्त भारत में एक अप्रेल दो हजार दस में लागू हुआ और यह जो अधिकार अधिनियम को छोड़कर समस्त भारत में लागू हुआ और ये 35 वा अधिनियम माना जाता है कौन सा अधिनियम 35 वा अधिनियम माना जाता है गणराज्य के 60 वे वर्ष में इस अधिनियम का निर्मान किया गया अब बात आती है कि जो आटी अधिनियम है उसमें अध्याय है साथ कितने हैं साथ और आपकी धाराएं हैं 38 तो हम इन सातों अध्याएं और इनके अंदर की जो धाराएं हैं उन सब का अध्यान करेंगे तो सबसे पहले आता है बच्चों अध्याय फस्ट अध्याय फस्ट में दो धाराएं अध्याय फस्ट में कितनी धाराएं हैं? दो धाराएं धारा पस और धारा सेकिड धारा पस में नाम दिया हुआ है किसका सिक्षा के अधिकार अधिनियम का नाम दिया है बच्चो निशुल अनिवार्य बाल सिक्षा अधिनियम दो हजार नूँ इस अधिनियम का नाम दिया गया है इसी के साथ धारा पस में बताया गया है कि मदर्सो वैदिक पाटशाला हो और धार्वी जितने भी संस्थान और विद्याले है उन पर ये अधिनियम लागू नहीं होगा तो कौन सा सिक्षा का अधिकार अधियम ये धारा पस्ष्ट में है अब बात आती है बच्चो धारा धो में क्या है धारा धो में कुछ उपधारा ही है जिन में कुछ ऐसे शब्दावली को डिफाइन किया गया है परीभाशित किया गया है वो कौन कौन सी है बच्चो देखो बाला धारा दो में कहा गया है कि 6 से 14 वर्स्तक के बाच्चों को इस अधीनियम में शामिल किया गया है दूसरा है समुचिस सरकार समुचिस सरकार में यहां पर कौन कोनाता है राज्य सरकार और संग सरकार को इसके अंतरगत शामिल किया जाता है S वीदा ग्रस्त बालक वो बालक है जिसमें SC, ST, OBC, Cancer, HIV इन से जो पेडित बच्चे हैं वो S वीदा ग्रस्त बालक की स्लेडी में आते हैं पिर आता है क्रारंडिक सिक्षा 1 से 8 तक के हैं दुर्वर्वर्वर्व डाई लाग से जिन माता पिता की इंकम कम होती है वो दुर्वर्वर्व में आते हैं इसके अलावा दोस्त दो आयोग भी बनाए गएं दो आयोगों की भी समें चर्चा हैं एक राष्कियम, बाल अधिकार, संग्रक्षन, आयोग और राज्यम, बाल, अधिकार, संग्रक्षन, आयोग जो की शिकायतों का नुबारन करते हैं धारा दो में स्कूलों के चार प्रकार बताएं है सरकार द्वारा अनुदान प्राप्त प्रबंदित और विदिवत जो विद्याले है एक इस तरह के विद्याले होते हैं एक विद्याले ऐसे होते हैं जो नीजी चित्र द्वारा चालू किये जाते हैं लेकिन सरकार द्वारा उनको अनुदान दिया जाता है और कुछ नीजी विद्ध्याले ऐसे होते हैं जिनको अनुदान नहीं दिया जाता तो तीन तरह के विद्याले को ये हो गए और विशिष्ट जो विद्याले उनमें चार तरह के विद्याले को शामिर किया गया है तो इस प्रकार स्कूलों को चार वागों में डिफाइन किया गया है कौन सी सिक्षा में? कौन सी सिक्षा में? आपकी सिक्षा के अधिकार अधियम की धारा दो मेरी स्कूलों के चार प्रकार बताएं है सरकार द्वारा अनू जो दान प्राप्त है विदिवग्द है और प्रबंदित है वो जो विद्याल है एक वो विद्याले होते हैं दूसरे नीजी स्कूल है और सरकार द्वारा जिनको अनुदान मिला हुआ है एक स्कूल वो होते हैं जो नीजी चेतर में होते हैं लेकिन जिनको अनुदान राप्त नहीं होता है विशिष्ट को हम चार भागों में बाटा गया है किंद्री विद्याले, नवोदे विद्याले नवोदे विद्याले का नाम आप लोगों ने सुना ही है, हमारे पावटा, पावटा में है नवोदे विद्याले, सैनिक स्कूल, राजस्तान में दो सैनिक स्कूल है, कहां कहां पर है, एक चित्तोरगड में है, और एक दोलपूर में, सैनिक स्कूल, चित्तोरगड है, दोलप को वी निर्दिष्ट या विसिष्ट लिद्यालों के नाम से जाना जाता है तो धारा दो में स्कुलों के चार प्रकार बताए गए हैं आगे चलते हैं बच्चों अध्याय दो कौन से अध्याय में आ गया हैं अध्याय दो, अध्याय दो में बच्चो तीन धाराएं हैं, कितनी धाराएं हैं, तीन अध्याय दो में कितनी जी, दो, धारा बनो, धारा टू वैसे ही अध्याय दो में तीन धाराएं हैं बच्चो, पहली है धारा तीन धारा तीन जो है वो क्या है उसमें क्या है धारा तीन ये कहती है बच्चो क्या कि 6-14 वर्स तक के बच्चो को निशुल्क सिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है कोई भी विद्यालेंसे शुल्क वसूल नहीं कर सकता निशुल्क सिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है निशुल्क सिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है कौन सी धारा में बच्चो धारा तीन में इस बास का उलेख किया गया है अब आता है बच्चो धारा चार धारा चार में क्या का गया है कि आयू के अनुसार बच्चे को प्रवेश दिया जाएगा मतलब यह है कि कोई बच्चा अगर 10 वर्ष या 11 वर्ष का आपके पास में आता है तो उस बच्चे को आपको पाँचवी क्लास में एड़िशन देना पड़ेगा इससे पहले उसको तीन महीने का प्रसिक्षन दिया जाएगा उसको हो सकता है ब्रिज कोर्ष करवाया जाए लेकिन उसको उसी क्लास में वेजा जाएगा जिस आयू वर्ष का वो बच्चा है उस आयू वर्ष का बनानी के लिए ब्लॉक इस तरपर कोर्ष करवाया जाते है प्रसिक्षन दिया जाता है और तीन महां के प्रसिक्षन के बार उस बच्चे को स्कूल में उसकी आयू के अनुसार क्या कर दिया जाता है तो यहां पर कहा हुआ है कि बच्चे को आईू के अनुसा घी प्रवेश दिया जाएगा ये आपके अध्याई दोकी धारा चार में ये बात कहीं गई है अब बात आती है बच्चो धारा पांच धारा पांच में ये कहा गया है कि प्रधानाचारिये द्वारा अगर कोई भी बालक इस्तानानंत्रन प्रमान पत्र चाहता है या अपनी स्कूल को ट्रांसपर करना चाहता है तो प्रधानाचारिये का करतव है कि वो उसे इस्तानानंत्रन का प्रमान पत्र उपलब्द करवाए अगर प्रधानाचारिये ऐसा नहीं करता तो उसके विरुद दंडात्मक या अनुसाशनात्मक कारिवाई की जा सकती है तो धारापांच में ये है कि प्रधानाचारिये द्वारा इस्कूल इस्तानांत्रन पत्र मांगे जाने पर विद्याले को वो प्रमान पत्र देना होगा क्योंकि हो सकता है कोई बच्चा एट तक है तो नाइंध क्लास में दूसरी स्कूल में जाना चाता है या उसके माता पिता का ट्रांसपर हो गया है तो कई कारण हो सकते हैं लेकिन प्रधानाचारे बादित है कि अब प्रधानाचारे को इस्तानांत्रन का प्रमान पत्र उपल बद्द करवाना पड़ेगा तो धारा पांच में ये बात कई गई है बच्चों तो अध्यार दो में कितनी धाराएं हैं तीन धारा पी धारा चार और धारा पांच धारा चार शैसे चोधा वर्स तर सिक्षा प्राप्त करने का बच्चे का अधिकार है धारा चार आयू के अन इसार बच्चे को प्रवेशन दिया जाएगा धारा पांच प्रमान पत्र इस्तानांत्रन का प्रमान पत्र प्रदानाचारे को बच्चे को देना होगा अगर कोई प्रदानाचारी ऐसा नहीं करता है तो उसके विरुद्धंडात्मक और अनुसक्षनात्मक कारवाई की जा सक तो छैसे लेकर ग्यारा क्या है अध्याए तीन में जो है आपकी कितनी धाराय हो गई स्थान्य प्राधिकारी समय इस्थान और इस्तती के अनुसार जगे जगे पर विद्याले इस्तापित किये जाएंगे क्या इस्तापित किये जाएंगे विद्याले इस्तापित किये जाएंगे धारा चैनल कहा गया है कि समुचित सरकार वैस्तानिय प्रादिकारी समय इस्तान और इस्तधी को ध्यान पे रखते हुए विद्याले इस्ताफित करेगी एक किलो मिटर के दाइरे पर प्रात्मिक विद्याले होना चाहिए और दो किलो मिटर के दाइरे पर उच्छ प्रात्मिक विद्याले की स्ताफना की जाएगी एक किलोमेटर के दाइरे पर प्रात्मी विद्याले की सापना की जाएगी और दो किलोमेटर के दाइरे पर उच्छ प्रात्मी विद्याले की सापना की जाएगी ऐसा इस धारा में है और कहा गया है कि तीन वर्ष के अंदर इस अधिनियम के लागू होने के तीन वर्ष के वितर समुचित सरकार और इस्तानिय प्राधिकारी को विद्याले इस्ताफित करने पड़ेंगे ठीक है अच्छो अब आता है धारा साथ धारा साथ में समूचित सरकार की जो आपकी राज्य सरकार और जो आपकी केंद्र सरकार है जो विध्यार्यो या सिक्षा पर खर्च करेगी उस विध्ये खर्च किस प्रकार करेगी संयुत रूप से करेगी मतलब वितिय बार केंदर सरकार पर भी होगा और राज्य सरकार पर भी होगा तो हमारी जो 11 पंचवर्षी योजनाओं का नाम सुना होगा जिसको आमने रसिया से लिया है और भारत में 12 पंचवर्षी योजनाओं चली इन बारे पंचवर्षी योजनाओं में जो ग्यारवी पंचवर्षी योजना थी उसमें कहा गया कि 55% तो देगी Central Government और 44% देगी State Government बारवी पंचवर्षी योजनाओं में इसको चेंज कर दिया और 65-35 का आंकडा बना दिया आज जो आंकडा चल रहा है बच्चो 60-40 का चल रहा है जबकि पुर्वुत्तर जो भारत है वहाँ 95% Central Government देती है और 10% वहाँ की राच्चे सरकारे उपलब्द करवाती है ठीक है बच्चो अब बात आती है बच्चो आठ धारा आठ धारा आठ में वितियकर समझ में आगया होगा धारा आठ में का आगया है कि समुचित सरकार के क्या-क्या दाइप होगे आप सब जानते हैं बच्चो इसकूल के जो टीचर्स होंगे उनको प्रसिक्षन उपलब्द करवाना उनको नियुक्ती प्रदान करना इसके अलावा प्रसिक्षन संस्तानों की स्तापना करवाना विबिन प्रकार के कारिक्रम चलाना इसकूलों का प्रबंदन करना इसकूल संध्यवीथर प्लबिन स्कूल सेवाय उपलब्द करवाना इस्कूल विलिदिंग स्कूल प्रशास्उ स्कूल का सभी स्सेंग सेवाय hus नुग्यात्यर की दाइद्व है आपकी नगरपाली का है इस्तानी सरकारे ग्राम पंचायत है सरपंच है पंच है वाड़ पंच है इसके अलावा आपके जिला इस्तर पर अनेक अधिकारी होता है जैसे सतिक्रफ प्रवंधन ग्राम इसके अलावा यहीं कि अलावा इसक प्रवेक्षन करते हैं इसके स्कूल का प्रबंधन कि प्रकार चल रहा है वेहां पर इप्रकार कोने कमरे कि इतने अलगाले चाहिए वह आ पर कम्प्यूटर वाइब है या नहीं है वहाँ पर पुस्तकाल है या नहीं है वहाँ पर खेल कुद का मैदून है या नहीं है अधिगम सामगरी है या नहीं है तो इन सब चीजों को देखना इस्तानिय प्राधिकारी की क्या होगी बच्चो जिम्मेदारी मानी जाएगी उसके बाद आता है बच्चो धा धारा-गारा के बच्चों को पुर्व प्रात्मिक सिक्षा उपलग्द करवाने के लिए आंगन वाडी केंद्र और बाल वाडी केंद्र की स्ताथना की जानी चाहिए और आज समसा के तहत हमने एक से बारा तक के विद्यायों को शामिल नहीं किया है समसा कारिक्रम के तहत हमने पुर्व प्रात्मिक से बारवी तक के जो बच्चे हैं उनको सिक्षा दिलाना दाइत्वमाना है समसा के कारिक्रमों के तहत तो तीन से छे साल तक के वच्चों को आंगन वाडी और बाल वाडी की सुविदाएं उपलग्द करानी होगी ठीक है बच्चों तो आपने देखा क्या देखा अध्याय की में छे धारा हैं धारा छे में समुचित सरकार इस्तानिय प्राधिकारी स्कूल इस्ताफित करेंगे समय इस्तान और इस्तती को देखकर इसका उल्ले किया गया है धारा साथ में वितिये खर्च के बारे में उल्लेक है आज केंडरो राज्य सरकार का अनपार साट चानीस है जबकि पुर्वत्तर राज्यों में नब्बै और दस का अनपार पाया जाता है धारा आर्ट में समचित सरकार के दाइकों का उल्लेक है धारा दस में माता पिता के कर्तव्यों का उल्लेक किया गया है और धारा ज्यारा में आपके आंगत तीन से छे वर्सतक के बच्चों के लिए आंगन वाडी और बाल वाडी का इक्रमों का उल्लेक किया गया है तो ये आपने अध्याए तीन देखे अब बात आती है बच्चो अध्याए चार में क्या है आपने अध्याए देखे अध्याए एक, अध्याए दो और अध्याए तीन तीन अध्याए मैंने आपको कम्प्लीट करवा दिये अध्याय दो में कितनी धारा हैं? अध्याय दो में दो धारा हैं. अध्याय दो में कितनी धारा हैं? अध्याय दो में तीन धारा हैं. धारा तीन में सिक्षा का अधिकार देता है. धारा चार में आयू के अनुसार प्रवेश देता है. धारा पांच में इस्तानांत्रल का अध अधिकार देता है और अधियार तीन में 6 दाराएं जारा 6, 7, 8, 9, 10 और 11 इनमें आपको समुचिस सरकार रिस्तानिया प्राधिकारी स्कूल को क्या करेंगे इस्तापितर करेंगे बच्चों अब बात आती है बच्चों अधियार चार की जो आपके सिक्षा के अधिकार अधिय अधियार चार की अगरम बात करें तो अधियार चार में क्या है अधियार चार सबसे बड़ा है और आपका धारा पारा से लेकर 28 अधियार चार ठीकैं अधियार चार है बारा से लेकर 28 अहा तक है 12 से लेकर 28 अब अभी देखा अधियार चैन है 6 से लेकर 11 अधियार दो है आपके कहां से कहां तक है, तीन से लेकर पांच सब्सक्राइब, तीन चार और पांच, ठीकर अच्छों, ये तीन चीजे हमने देखी, अब बार आती है अध्याय चार, अध्याय चार में हम धारा बारा की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, धारा बारा की बात करते हैं, धारा बारा प्रवार्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व ठीक है ये जो बच्चे हैं उनको नीजी स्कूल अपने विद्यार्थियों के 25 प्रसेंट निश्चुल्क सिक्षा उखलब्द करवाएगी और ये जो श्चुल्क देगा उसका भार किस पर होगा राज्या सरकारों पर इसका भार होगा धारा बारा में कहा गया है बच्चों कि दूर्बरवर्थ और एस विदाख्रस्ट बालकों को आर्टी अधिनियम के सेर 25 प्रसेंट बच्चों को हर स्कूल में प्रवेश दिया जाएगा और उनकी प्रवेश पर किसी भी प्रकार का कोई सुल्क माता पिता से वहन नहीं किया जाएगा वो शुल्क राज्य सरकारे वहन करेगी मतलब हर नेजी स्कूल में 25 प्रसेंट बच्चे किसके होंगे दूर्बरवर्थ से एस विदाख्रस्ट बालकों से आएंगे ताकि इन बालकों को भी सिक्षा के समान अवसर उपलब्द हो सके और आपने अपकोंचित बाल जिनको अवसर उपलब्द नहीं हो रहे हैं उनको इसमें समावेशित करने के लिए बच्चो हमने धारा बारा का प्रावधान किया है अब बार आती है बच्चो धारा तेरा आप जानके हो बच्चो 2009 से पहले नीजी स्कूल प्रवेश परिक्षाएं लेते थे माता पिता का इंट्रिव्यू होता था लेकिन 2009 के बाद प्रवेश परिक्षा प्रवेश परिक्षा को क्या कर दिया गया बच्चो समाप्त कर दिया गया दारा पेरा में का गया कि अब कप्षा एक में एड्मिशन करने के लिए क्या नहीं लिया जाएगा प्रवेश नहीं लिया जाएगा और बच्चों जो ये 25% है ये बुक्तान कितने सालों तक नहीं होगा जब बच्चा एक से लेकर 8 तक मान लोग पुरू प्रात्मिक में एड कि 11 साल तक माता पिता से कोई चुल क्वसुन नहीं किया जाएगा अगर वो आटी में है तो ठीक है बच्चों तो यहां पर गहरा है धारा तेरा में कहरा है कि बच्चों से प्रवेश परिक्षा नहीं ली जाएगी ठीक है उसके बार आता है कि प्रवेश परिक्षा को समागत करके लौट्री सिस्टम के द्वारा बच्चों को प्रवेश दिया जाएगा क्यों क्योंकि जिनके माता पिता पडेल के नहीं है वो बच्चा भी प्रतिभाशाली हो सकता है तो अब किसी भी नीची विध्याले में अगर प्रवेश परिक्षा का आयोजन किया जा रहा है या माता पिता का इंट्रिव्यू है तो बच्चों वो सिक्षा के अधिकार अधिन्यम के विरुद्ध है और हम राच्ये बार अधिकार संग्रक्षन आयो और राच्ये बार अधिकार संग्रक्षन आयो में इसकी क्या आयू का सबूत, आयू का सबूत क्या होता है रख्छोन? जन्म क्रमार्ण को अगर मालो जन्म क्रमार कत्र नहीं बना हो उदा है, तो आप इस आधार पर बच्चे को प्रवेस से बनचित नहीं कर सकतें। उस बच्चे को प्रवेस सेवंचित नहीं कर सकते आयू का सबूत नहीं होने पर भी उस बच्चे को कक्षा में परमिशन देनी पड़ेगी उस कक्षा में उसको शामिल करना पड़ेगा ठीक है बच्चो धारा पंद्रा हो गया 14 हो गया अब बात आती है धारा पंद्रा में क् कि मान लो स्कूल के जो एडमिशन है वो बंद हो गए हैं क्या हो गए हैं बंद हो गए हैं दिनाम में चली गए हैं लेकिन इस आधार पर भी उसको प्रवेश से वंचित नहीं किया जा सकता उस बच्चे के लिए विशेश कख्षाओं का आयूजिन किया जा सकता है अगर निर्दारित दिनाम के बाद भी बच्चा एडमिशन लेना चाता है तो रेजी विध्याने को एडमिशन देना पड़ेगा की कर बच्चों तो धारा बारा में क्या हैं पच्चीस परसेंट आरक्षन का प्रावदान है किसके लिए दुर्बरवर्ण और एस विधा ब्रस्त बालकों के लिए धारा 13 में क्या है प्रवेश परिक्षा का आयूजन किया जा सकता लॉट्रे सिस्टम के द्वारा बच्चों को प्रवेश दिया जाएगा धारा चौदा में कह रहा है कि आयूर का प्रमान पत्र ने होने पर भी बच्चे को प्रवेश सेवंचितर नहीं किया जा सकता और धारा पंदा में है कि अगर निर्दारित समय निकल जाए, एडमीशन डेट निकल जाए, तो भी बच्चे को प्रवेश दिया जाएगा तो आज आपने अध्याय दो, अध्याय तीन और अध्याय चार के तीन धाराओं के बारे में पढ़ा, नेक्स वीडियो में हम अध्याय चार की बाकी धाराओं के बारे में पढ़ेंगे, आप चाहते हैं, मैं इसी तरह से आपके लिए वीडियो बनाती रहूं, तो आप नव कोफी एक्जामों के द्रश्ट कोनों से ये वीडियो आपके लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट है तो आप चाहते हैं मैं इसी तर ऐसे वीडियो बनाऊं तो आप कॉपी में नोट्स को नोट डाउन करते जाए धन्यवाद